यह सूज मैंने खरीदा है यह कापी ही मजबूत क्वालिटी का है बहुत ही प्यारा है जैसा ही दिख़ा वैसा ही इस्टेल सेप्टी टोई और बहुत जल्दी प्लेवर हो गया तीन जनुरी हमने खरीदा और आज पांच को हमारे घर पे पहुंच गया है और यह बिक चुका ह अब उपलब्द नहीं है कम मार्केट में आएगा पता नहीं 630 रुपए का दस नंबर भी बचा हुआ है और भी बचा हुआ है बाकी बिग्ग्या 6 नंबर जो मैंने लिया था इसकी बाकी डिटेल आप यहां से पढ़ सकते हैं और मैं डाल भी दूंगा यहां से भी पढ़ सकते हैं कि मिलाक में गऊँगा उंडीची ब्रांट यहीं दिची ब्रांड के जूत्ति काफी प्यारे और अच्छे हैं और सेटी टॉए में कम से कम रेट में आप जेख सकते हैं कई डिजाइन में अवलेवलेवल हैं आप अपनी जान सकता नुचाःट नोमें सेफटी युए को लेकर आया हूं और सबसे पहले तो इसके पन्नी के कुछ लिखा हुआ उसके बारे में पढ़के बता दे पैकिंग पन्नी इसको जरूड़ी है लोग अंबॉक्किंग करते हैं यहां पर बनाने वाले का नाम है और उसके बाद आप देखेंगे प्लास्टिक आप टाइप लडी पी और थिकनेस बावन पॉइंट फाइप माइक्राउन है और यह बीज परसंट ट्रिस्राइकिल मेटेरियल से बना हुआ है और कमपनी से बाइबेग पांच टुपे पर किलो खरीती है तो अब इसकी जूते की लें इंबॉक्शिंग कर रहा हूं और इसको इस तरीके से काटूंगा कि इसकी पनी बरबादना और मैं दुबारा यूज कर लूँ क्यों कि पर्यावनेर के प्रति में बहुत सा तर्क हो एक ही पनी को कई बार यूज करता हूं जब तक खराब ना हो जाए जूते ज्यादा हो जाते हैं तो उनको सम्हाल कर रखने में काम में भी आता है तो अब इसको मैं बॉक्शिंग करने चल रहा हूं काफी मजबूत जूता दिखाए गया है निट से आनलाइन मैंने खरीदा है से अमेजॉन से जो कुछ लोग अम्मा जान पी कहते हैं लेकिन म यूदिंची और इसकी बेवसाइड भी दिया हुआ फेस्बुक का दिया हुआ है यहां पर कुछ नहीं है यहां पर भी कुछ नहीं है और हम यहां पर आते हैं तो आप एक मिनिट इसको और साफ कर दूँ तो आप देखते हैं कलर कोड ओलिब एक पीस है छे नंबर यूके मर्पी 999 मोटा मोटा एकजार मेंस फूट बियर है सेप्टमबर 2018 में बना है और यह मार्केट लाइफ इस्टाल साब मार्केट हिंग की मंडी हिंग की मंडी आगरा से किया गया है कस्टमर के नंबर दिया और शेप्टी टोय इस्टील के साथ है इसलिए मैंने की तक मेरे में जॉब करता हूं और यहां पर 750 लिखा हुआ है मेरे वो काफी सस्ते में 630 के आज पास पड़ा है जिसके रसीद अंदर होने की संभावना है तो मैं आपको दिखाता हूं तो इस पन्नी के अंदर पर ले और यह अन्बॉक्सिंग वाव जूता तो काफी सांदार दिख रहा है इसको हम रखते हैं उधर और उसके बाद इसे सूच को देखते हैं कि इसका फीटा भी काफी अच्छे क्वाल्टी का है और जूता यूडीची एक ब्रांड है काफी पापुलर है शेप्टी सूच के लिए और एक क्लास अपार्ट लिखा हुआ है तो जैसा कि इसके आयड में दिखाया गया है इसका काफी ही अलग माडल का है और कारगो लिखा हुआ है यहां पर होलोग्राम लिखा हुआ है जिसे आला तेना रूप की रूशनी में करेंगे तो अलग तो दिखाएगा और आप देख सकते हैं सिलाई भी बहुत अच्छे स किया हुआ है यहां पर आप नरंगी कलर का है फिर आगे यह ब्लैक कलर का है और आलमोस्ट सिलाई जो है पूरे पर किया गया है और काफी स्टील टॉय यहां पर यूज किया गया है यह मैटल का दिया हुआ है जिसमें जूदे के फीता काफी सांदार लग रहा है और यहां स से आप फीते निकाल सकते हैं और यहां से भी निकाल सकते हैं यह 6 नंबर है स्टीकर से लिखा हुआ है यह तो गलत तरीका है यहां पर उस तरीके से प्रिंट होना चाहिए था यूंकि स्टीकर माली यह बाई मिस्टेक बदल जाए तो आप परिशान रहिए तो ठीक है अभी इसे में पहन के दिखाता हूं तो आप इसे देख रहे होंगे मैंने पहन लिया है जोता बहुत ही सही है और क्वाल्टी भी अच्छी है लेकिन इसकी एक ही सिखायत है कि इसका फीटा काफी छोटा दिया है मैं मैं इसे मोटे वाले मुझे को पहर करके चलना हूं कोई दिख्यत नहीं है थोड़ा साथ है स्टील टोय है मैं तो ही क्योंगा हमारे सभी ट्रेक मेंटेनर साथी या फिरोड भी जो जौब होगेरा करते हैं आप सुरुचित जगहा पर वह स्टील टोय वाले खरीश सकते हैं ओके थैंक यू